स्टूडेंट्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल EASY WAY पर। और आज हम आपको ratio और proportion के बारे में पूरी जानकारी बना बताएंगे ताकि आपके किसी भी टेस्ट में आने वाले आप सारे क्वेश्चंस को सोल्व कर पाएँ आसानी से। आपका जो बेसिक है वो सारा क्लियर कराएंगे और ऐसी ऐसी ट्रिक बताएंगे कि आपने कभी देखी नहीं होंगी, आपके अच्छे नंबर आएंगे। देखिए गाइस, आज टेस्ट पास तो कर सकते हैं लेकिन मेरिट में जो नंबर लाना होता है वो तभी आएगा जब आप क्वेश्चंस को जल्दी से क्विक रेस्पॉन्स उसमें देंगे, short trick से क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो अब हम आपको बताने जा रहे हैं ratio and proportion की short trick. तो एक तो अगर आप इसकी बेसिक करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको स्टूडेंट्स, ये जैसे हम, मैं थोड़ा सा बेसिक आपको बता देता हूँ। अगर मान लो कोई इस तरह का नंबर है थ्री ratio फाइव, ठीक है, तो थ्री ratio फाइव का मीनिंग है थ्री बाई फाइव, ठीक है गाइस, ये जो है इसका मतलब है थ्री बाई फाइव। अगर कोई भी इस तरह से होता है तो उसका मतलब होता है थ्री बाई फाइव। और ये तो होगा ratio, ये तो ratio होता है, ठीक है, ये तो है ratio. अगर हम बात करते हैं Proportion की, तो अब हम मैं Proportion आपको बताता हूँ कि Proportion का क्या मीनिंग है। देखिए, अगर हम कोई ऐसे नंबर लिखते हैं ए, ये देखिए आप नंबर्स को अगर हम लेते हैं, अगर कोई नंबर इस प्रकार से लिखा हुआ है ए ratio बी, अगर कोई नंबर इस प्रकार से लिखा हुआ है ए ratio बी ये और सी ratio डी, ये जो नंबर है ना, ये, ये जो है इसको, ये Proportion होता है। जो चार बिंदी लगी हुई है ना, ये Proportion होता है, इसको हम Proportion बोलते हैं या हिंदी में इसको समानुपात कहते हैं, हिंदी में इसको समानुपात कहते हैं, ठीक है। तो ये इसकी बेसिक नॉलेज है जो आपको मालूम होनी चाहिए और इसका एक फॉर्मूला भी है जो मैं आपको बताऊंगा और फिर हम इस क्वेश्चंस में अप्लाई भी करेंगे। तो इसकी जो वो है वो मैं आपको बताऊंगा अभी। देखिए, अगर कोई इस तरीके से है, अभी हमने जैसे बताया कि A ratio B equal to C ratio D हो, अगर ए ratio बी और Proportion सी ratio डी अगर इस तरह से हैं तो ये A upon B equal to C upon D के होता है।
तो ये इस प्रकार से ये ये इसका फॉर्मूला है। और इस फॉर्मूले को हम एक दूसरा तरीका भी है हमारे पास में कि हम जो है ए की और डी की मल्टीप्लाई करते हैं और बी की और सी की मल्टीप्लाई करते हैं आपस में। ये भी आपको याद रखना है कि हम फर्स्ट और लास्ट की मल्टीप्लाई करते हैं और इनकी जो मल्टीप्लाई है वो बीच वाले जो टर्म है बी और सी इनकी मल्टीप्लाई के इक्वल होती है। तो मैं आपको बताऊंगा कि जब हम इनकी मल्टीप्लाई करते हैं तो ए और डी की जो मल्टीप्लाई है ना, ए और डी की मल्टीप्लाई वो बी और सी की मल्टीप्लाई के इक्वल होती है। तो स्टूडेंट्स अब मैं अब हम आपको ये क्वेश्चन करना बताएंगे। ये आपको ट्रिक थोड़ी सी याद रखनी है कि ए और डी की मल्टीप्लाई बी और सी की मल्टीप्लाई के इक्वल होती है, और या फिर इस तरह से हम A upon B equal to C upon D भी लिख सकते हैं। ये दोनों तरीके आपको याद रखने हैं। तो अब हम चलते हैं, आपको एक क्वेश्चन में करके बताऊंगा। तो देखिए जैसे इस क्वेश्चन में four ratio five equal to ये दिया हुआ है, तो इसमें जो है हम जो बीच में प्रोपोर्शन है और ये आगे क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, तो इस क्वेश्चन मार्क को हम तो ये गाइज ये जो हमारा क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है इसको हम एक्स से लिखते हैं, ठीक है। इसको हम लिखते हैं एक्स से लिखते हैं, तो इसको ऐसे लिखेंगे आप देखिए अब फोर रेसो फाइव है तो फोर रेसो फाइव, ठीक है, और प्रोपोर्शन एक्स रेसो टेन इस प्रकार से लिखते हैं। तो ये जो x है हमें ये निकालना होता है। इसको निकालने का तरीका भी मैंने बताया था कि इसकी फर्स्ट और लास्ट वाले की मल्टीप्लाई करते हैं और फाइव की और इसकी मल्टीप्लाई करते हैं, इन दोनों की मल्टीप्लाई आपस में और इन दोनों की मल्टीप्लाई आपस में की जाती है तब। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जब हमें ये निकालना हो तो x की जो वैल्यू है इन फर्स्ट की और लास्ट की मल्टीप्लाई करेंगे, फोर और टेन की मल्टीप्लाई, और इसको डिवाइड कर देंगे फाइव से, ठीक है स्टूडेंट्स। ये हम इसको फाइव से डिवाइड कर देंगे, तो इस प्रकार से ये जो है फाइव से डिवाइड करेंगे तो फाइव टू ज़ा टेन, और ये इस प्रकार से फोर के टू की मल्टीप्लाई होती है एट आ जाता है। तो हम इस प्रकार से इसको निकालते हैं। ये एट आया है हमारा जो क्वेश्चन मार्क ये पूछ रहा था, ये इसकी वैल्यू ए एक्स की वैल्यू एट आई है, यानी क्वेश्चन मार्क जो हमसे पूछा था ये ये एट आया है निकल के। तो इस प्रकार से हम क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। अब हम आगे चलते हैं, आपके सामने स्क्रीन पर है, इसमें भी हमें एक्स की ही वैल्यू निकालनी है। तो गाइज़ कैसे निकालते हैं आप इसकी वैल्यू कैसे निकालते हैं, तो देखिए ये हम इसके लिए क्या करते हैं, यहाँ भी एक्स मान लेंगे, तो ये six ratio x proportion three ratio x three ratio seven इस प्रकार से है ये। तो इसमें भी हम एक्स की और थ्री की मल्टीप्लाई और इसकी इसकी मल्टीप्लाई, यानी कि इन दोनों की मल्टीप्लाई को हम थ्री से डिवाइड कर देंगे, तो x की वैल्यू जो निकालेंगे हम सिक्स मल्टीप्लाई सेवन और इसको थ्री से डिवाइड करेंगे तो थ्री टू जा सिक्स और इस प्रकार से ये टू सेवन जा फोर्टीन आ जाएगा। तो x की वैल्यू जो है ये जहाँ क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है इसकी वैल्यू निकल के आती है फोर्टीन। तो स्टूडेंट्स ये आपको निकालना सीखना है। ये कभी-कभी TET में, CTET में और इस तरह से SSC में भी क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं और ऐसे बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, आपने अगर कहीं भी बीच में मिस किया तो आप नहीं समझ पाएंगे। तो हम अब आगे चलते हैं। तो स्टूडेंट्स ये हमारे सामने दिया हुआ है, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, तो हमें बहुत ज़रूरी सीखना है और बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार आता है। तो इसको तरीका, तरीका देख लेते हैं। जैसे इसमें दिया हुआ है ये, इसमें हमारे से पूछ रखा है ए अनुपात सी, ए अनुपात बी दिया है, बी अनुपात सी दिया है और इनसे जो है हमें ए अनुपात सी निकालना है और ए अनुपात बी अनुपात सी निकालना है। तो इसको हम किस प्रकार से निकालते हैं, तो हम जो निकालने का तरीका है ये सीखिएगा, बहुत आसान है। आपके लिए ट्रिक हम बना के लेकर आए हैं, ये बहुत आसान ट्रिक बना के लेकर आए हैं। ए अनुपात बी जो दिया हुआ है हम इसको लिख लेंगे, ये थ्री रेसो फोर है, ठीक है स्टूडेंट्स। फिर हम लिखेंगे बी अनुपात सी दिया हुआ है तो फिर हम बी अनुपात सी लिखेंगे और बी अनुपात सी कितना दिया हुआ है, ये फाइव रेसो सेवन दिया हुआ है। अब हमें क्या निकालना है, ए अनुपात सी निकालना है, ठीक है ना, ये निकालना है ए अनुपात सी, ए रेसो सी। तो इसकी जो वैल्यू निकालने का बड़ा ही आसान तरीका हम आपको बता रहे हैं कि इन की मल्टीप्लाई कर दीजिए आप, थ्री फाइव की मल्टीप्लाई और इसकी इसकी मल्टीप्लाई, तो थ्री और फाइव कितने जाएंगे फिफ्टीन, ठीक है स्टूडेंट्स, और फोर और सेवन की मल्टीप्लाई कितने जाएंगे ट्वेंटी एट। तो देखिए इस प्रकार से हम ए अनुपात सी निकाल लेते हैं। तो ये तरीका आपको पसंद आया होगा। तो ये ए अनुपात सी निकालने का तरीका है। अब यही इसी तरीके से हम आपको बताते हैं ए अनुपात बी अनुपात सी निकालना। अब इसको भी सीखिए, हमारे साथ लगातार बने रहिए। अब ए अनुपात बी अनुपात सी हमें निकालना है, तो देखिए किस प्रकार से निकालते हैं। इसने हमें देखिए इसको लिखने का तरीका ये है हमारा ए अनुपात बी, तो इसको हम इस प्रकार से लिख लेते हैं। जो हमें निकालना है ना, ये हमें निकालना है ए अनुपात बी अनुपात सी निकालना है, तो हम ऐसे करके लिख लेंगे इसको, समझिए आप, ए अनुपात बी अनुपात सी, ठीक है ना, इस प्रकार से हम करके लिख लेंगे ए अनुपात बी अनुपात सी, ऐसे लिख लिया हमने। अब ए अनुपात बी जो इसने दिया हुआ है हमें तीन अनुपात चार दिया है, तो इसको हम लिखेंगे तीन अनुपात चार, ठीक है स्टूडेंट्स। फिर बी अनुपात सी दिया है तो बी को बी के सामने लिखेंगे, नीचे लिखेंगे यहाँ पे पाँच अनुपात सात। ये आपको तरीका थोड़ा सा याद रखना है, इस प्रकार से हम लिख लेंगे। अब देखिए इधर बी के सामने जो ये खाली जगह पड़ी है, यहाँ पर हम जो है सी के नीचे भी फोर लिख लेंगे, ठीक है ना, बिल्कुल सामने इसके फोर लिखेंगे इस तरह से। और ये और जो ए के नीचे खाली जगह पड़ी है, आप देखिए थ्री के नीचे, ए के नीचे, थ्री के नीचे जो खाली जगह पड़ी हुई है, वहाँ पर जो इधर फाइव है, फाइव को उधर लिख लेंगे। इस तरह से ये हम इसको कंप्लीट कर लेते हैं। अब जो हमें ए अनुपात बी अनुपात सी चाहिए होता है तो हम इनकी मल्टीप्लाई कर लेते हैं। कितना आ गए, तीन पंजे पंद्रह, चार पंजे बीस, और चार सत्ते अट्ठाईस। इस प्रकार से हम ये अनुपात निकाल लेते हैं। तो ए अनुपात बी अनुपात सी जो है हमारा निकल आता है पंद्रह अनुपात बीस अनुपात अट्ठाईस। ये हमारा तरीका है। कभी भी इस तरह के बहुत इंपॉर्टेंट सवाल हैं, ये बहुत आते रहते हैं। तो अगर हमें अनुपात बी अनुपात सी निकालना है तो हम इस प्रकार से इसको निकालेंगे। तो स्टूडेंट्स आप देखते रहिए लगातार। अब तो ये देखिए स्क्रीन पर आपके सामने है ए बराबर बी का तीन बटे चार। ये देखिए क्या किस तरह से हमें क्वेश्चन थोड़ा सा इसको मॉडिफाई करना है, समझना है। ए बराबर बी का तीन बटे चार, तो इसको हम कैसे करेंगे? ये जो इसने दिया हुआ है ए बराबर बी का, तो का को हम गुना में लिखते हैं बी गुना तीन बटे चार, ठीक है। अब इस बी को हम इसके ए के अपॉन में लेके जाएं तो ये हो जाएगा अब यहाँ पर ए बटे बी बराबर तीन बटे चार। तो इस प्रकार से ये ए और बी का अनुपात इसने दिया हुआ है, तो हमें ए अनुपात बी इसने दे दिया है। ए अनुपात बी कितना हुआ है हमारा तीन अनुपात चार। ए अनुपात बी कितना निकल के आया हमारा तीन अनुपात चार, इसका हमें याद रखना है। ए अनुपात बी जो है वो तीन अनुपात चार है। इसी प्रकार से ये इसको निकालेंगे हम बी बराबर सी का चार बटे पाँच, तो बी अनुपात सी इसने हमें थोड़ा सा घुमा फिरा के दिया है, तो ये कितना हो जाएगा चार अनुपात पाँच। तो स्टूडेंट्स ये याद रखिए ए अनुपात बी जो है तीन अनुपात चार है और बी अनुपात सी जो है वो चार अनुपात पाँच है। अब हमसे ये कहता है कि ए अनुपात बी अनुपात सी हमें निकालना है। तो स्टूडेंट्स देखिए हम किस प्रकार से निकालेंगे इसको। ये देखिए मैं लिख के फिर से एक बार दिखाता हूँ आपको कि ए अनुपात बी मैंने अभी आपको सोल्व तो करके दिखाई दिया है ये, ठीक है ना। तो ए अनुपात बी जो है हम निकाल के दिखा रहे हैं कि ए अनुपात बी जो है वो तीन अनुपात चार है, अभी मैंने बताया था आपको, और बी अनुपात सी जो है वो है हमारा चार अनुपात पाँच। और अब हम निकालना चाहते हैं क्या, ए अनुपात बी और ए अनुपात बी निकल चुका है, अब ए अनुपात सी निकालना है। तो इसके लिए हमने क्या तरीका बताया था कि ए अनुपात बी हम लिखेंगे पहले, यह है तीन अनुपात चार, और बी अनुपात सी लिखेंगे फिर हम, ये चार अनुपात पाँच है। और अब हमें निकालना है ए अनुपात सी, तो उसके लिए हमने क्या तरीका बताया था कि इनकी मल्टीप्लाई कर देंगे, तीन चौक बारह और चार पंजे बीस, ठीक है, ये बीस हो जाएगा। और अगर इसे सिंप्लीफाई करना चाहें तो ये फोर से डिवाइड भी हो रहा है, तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, तो इस तरह से ये तीन अनुपात पाँच का अनुपात आ जाता है। तो इस प्रकार से हम ए अनुपात सी की वैल्यू निकाल लेते हैं। अब हम निकाल के दिखाते हैं आपको ए अनुपात बी अनुपात सी। अब ए अनुपात बी अनुपात सी का भी हम तरीका आपको बताया हुआ है, तो उसी तरीके को अब लगाइए यहाँ पर। तो अब देखिए ए अनुपात बी अनुपात सी अगर हमें निकालना है तो हम किस प्रकार से निकालेंगे, ये आपके सामने दिया हुआ था ही, हमने पहले से ही लिख रखा है कि ए अनुपात बी जो है ठीक है स्टूडेंट्स, ये ए अनुपात बी जो है दिया हुआ है, हमने निकाल रखा है, थ्री अनुपात फोर है, और बी अनुपात सी कितना है, ये ये चार अनुपात पाँच है। तो इस प्रकार से हम इनको लिख लेते हैं, ए अनुपात बी और बी अनुपात सी को लिख लेते हैं। अब हमें निकालना क्या है, ए अनुपात बी अनुपात सी। तो इसके लिए हमने क्या तरीका बताया था कि इसको हम ए अनुपात बी अनुपात सी इस प्रकार से लिख लेते हैं, ए अनुपात बी अनुपात सी। और अब जो है हम इसको करेंगे, ए अनुपात बी लिखेंगे, तीन अनुपात चार है तो इसको लिखेंगे यहाँ पे तीन अनुपात चार, फिर बी अनुपात सी दिया हुआ है चार अनुपात पाँच, इनको लिख लेंगे। ठीक है, अब हमें चार के आगे ये पूरा करना है तो इधर चार लिखेंगे, इधर चार के आगे पूरा करना है चार लिखेंगे। अब इसको ए अनुपात बी अनुपात सी इनकी मल्टीप्लाई कर लेंगे तो कितना आएगा, बारह आ जाएगा। ये अनुपात कितना आ रहा है आगे देखिए, चार चौक सोलह आ गया। ठीक है स्टूडेंट्स, और ये चार पंजे बीस आ गया। अब इसको चाहें तो ये सारा चार से डिवाइड भी हो रहा है तो चार से डिवाइड कर देंगे तो ये कितना जाएगा, थ्री रेसो फोर, चार चौक सोलह कट गया, चार तिया बारह कटा और चार पंजे बीस। इस प्रकार से ये तीन अनुपात चार अनुपात पाँच जाता है। तो हम ए अनुपात बी अनुपात सी इस तरीके से निकाल सकते हैं। तो स्टूडेंट्स इस तरह के क्वेश्चंस पे जाते हैं एग्ज़ाम में आपके, तो आप लगातार जो है इन्हें ध्यान से देखते रहिए, समझते रहिए और कोशिश करिए कि आप जो है इनको सीख जाएं।